Hey guys, it's a pretty and आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ Students Point and University of Delhi SOL की तरफ से जो final year के students हैं, जो second phase OB examination देने वाले हैं उनका जो admit card है वो published कर दिया गया है, इसमें कुछ changes हैं तो आईए देखते हैं क्या कुछ नया है इस admit card में तो सबसे पहले आप अपने SOL की official website को login कर लोगे website login करने के बाद, आप यहाँ पे अपने student dashboard पे login करोगे student dashboard पे login करने के लिए, यहाँ आप अपना SOL role number and barcode फिल करोगे then यहाँ login पे click करोगे, login करने के बाद, आपको आपके screen पे कुछ ऐसा interface शो होगा यहाँ पे देखिए, नीचे लिखा हुआ है, UG admission ticket for open book examination 2020 तो आप इस पे click करोगे, इस पे click करने के बाद, आपको थोड़ा सा wait करना है then आपका यह screen open हो जाएगा, ठीक है, जब आप नीचे scroll करोगे तो यहाँ पे आप देख पारे होंगे यहाँ आपकी सारी personal details mention रहेगी, like subject, examination, date and all ठीक है, उसके बाद जब आप नीचे scroll करोगे तो यहाँ सारे examination date कि कौन सा examination, किस date को, कितने वज़े से है, वो यहाँ पे timing mention है अब यहाँ पे problem यह आ रही है students को, कि उन्होंने जिस subject का form fill नहीं किया है उस subject का भी उन्हें यहाँ पे examination date, timing and all show कर रहा है उनके dashboard पे, right तो अब ऐसा क्यूं हो रहा है, इसे later मैंने mail किया है SOL को So I hope जल्दी ही उनका reply आए, then मैं आप लोगों को inform करूंगे clear है, so जब आप नीचे इसके बाद scroll करोगे, तो यहाँ पे देखिए कुछ instruction and all भी आपको दिये हुए हैं तो आप इसे पढ़ सकते हैं अच्छे से, उसके बाद ही आप अपना examination दीजेगा अभी 2-3 दिन टाइम है examination के लिए, so I hope जल्दी ही उनकी तरफ से reply आए, जिससे कि मैं आप लोगों को भी inform कर पाऊंग So thanks for watching this and best of luck all